उद्योग में रोजगार। उद्योग में अत्यधिक मशीनीकरण के कारण कम श्रमिकों को रोजगार के अवसर मिले। उदाहरण के लिए एक बड़े स्टील कारखानों में सन उन्नीस सौ इक्यानवे से सन 2005 तक उत्पादन तो पाँच गुना बढ़ा, पर कर्मचारियों की संख्या आधी हो गई। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में उत्पादन 10 लाख टन था एवं पचासी हजार श्रमिक कार्यरत थे, जबकि सन 2005 में यही उत्पादन 50 लाख टन हो गया, लेकिन कर्मचारियों की संख्या चौवालीस हजार कर दी गई। कई काम ठेका मजदूरी पर दिए गए। उद्योगों में रोजगार की आशा के अनुरूप वृद्धि नहीं हुई, जबकि उत्पादन बढ़ता गया। उद्योग के उपक्षेत्र। उत्पादन एवं रोजगार दोनों को बढ़ावा कैसे मिल सकता है, इसके लिए हमें उद्योग के उपक्षेत्रों को समझना होगा। उद्योगों के अंतर्गत विनिर्माण यानी वस्तुएं बनाना, बिजली, गैस, जल आपूर्ति, खनन, निर्माण उद्योग आता है। विनिर्माण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तन से कच्चे माल को नए उत्पाद में बदला जाता है। विनिर्माण उद्योग क्षेत्र का सबसे महत्वपूर्ण उपक्षेत्र है। वर्ष 2009-10 में इस उपक्षेत्र की हिस्सेदारी जीडीपी में 16 प्रतिशत है और यह लगभग 5 करोड़ लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान करता है। विनिर्माण एक संतुलित अर्थव्यवस्था का आधार माना जाता है, जो विकसित देशों के विकास का एक अहम कारण है। ऐतिहासिक रूप से देखा जाए तो हर विकसित देश ने विनिर्माण की वृद्धि को बहुत महत्व दिया है। इसके कारण अन्य क्षेत्रों में मांग बढ़ जाती है। विनिर्माण से प्राप्त उत्पाद ने हमारे जीवन को कई प्रकार की सुविधाएं प्रदान की है। उपयोगी उत्पाद बनाने के लिए एक उचित तकनीक खोजना और उसे सभी के लिए सुलभ कराना इसका लक्ष्य है। खाद्य प्रसंस्करण, आधारभूत धातु और वस्त्र उद्योग भारत के विनिर्माण के प्रमुख उद्योग हैं। लौह इस्पात उद्योग एक आधारभूत उद्योग है। इस कारण इस्पात का उत्पादन किसी भी देश के विनिर्माण की क्षमता का संकेत माना जाता है। खाद्य प्रसंस्करण एवं वस्त्र उद्योग हमारे देश में रोजगार के अधिकतम अवसर प्रदान करते हैं। वस्त्र उद्योग विनिर्माण क्षेत्र का एक विशेष उद्योग है। यह उद्योग ही एक ऐसा विनिर्माण उद्योग है जिसमें शुरू से अंत तक भारत पूरी तरह से आत्मनिर्भर है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में रोजगार की स्थिति निम्नांकित तालिका में दिखाई गई है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में रोजगार।